हेलो my dear students, अब हम करेंगे जी क्लास इलेवेंथ स्टैटिस्टिक्स का TR Jain seventh number question, chapter है जी इलेवेंथ मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन। देखिए हमने मीन डेविएशंस के क्वेश्चन स्टार्ट कर लिए थे। यहाँ से देखिए आप सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन से, sixth, fourth and fifth question ध्यान से पढ़िए बच्चे। Quartile deviation, this is also quartile deviation. Only two questions given थे यहाँ पर, आपने इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस क्यूडी के इलस्ट्रेशन से करने हैं, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ इंडिविजुअल सीरीज के गिवन है और नहीं है, प्रैक्टिस फिर हो नहीं पाएगी आपकी, तो आपने ये वाले क्वेश्चंस दो और सीरीज जो रह गई, ये तो इंडिविजुअल है, डिस्क्रीट एंड कॉन्टिन्यूस के, ठीक है जी, इलस्ट्रेशन से करने हैं। अब देखिए जी हम सिक्स्थ कर चुके थे मीन डेविएशन का, sixth seventh onwards up to twelfth, twelfth sixth to twelfth question number तक मीन डेविएशंस के क्वेश्चन चलेंगे। मीन डेविएशंस हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, from mean, from median and from mode also. पर यहाँ पर ऑलमोस्ट जो क्वेश्चंस गिवन है वो है mean, calculate mean deviations from mean, calculate mean deviations from median. तो अगर अभी तक आप सभी स्टूडेंट्स ने, अ, measures of central tendency, mean, median, mode का चैप्टर नहीं किया, काइंडली पहले उस चैप्टर को थॉरोली डिस्कस कीजिए, ठीक है, रिवाइज कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, उसके बाद आप ये करोगे तो थोड़ा सा अच्छा लगेगा, अदरवाइज थोड़ा सा टिपिकल रहेगा, मीन मीडियन आपको फॉलो नहीं कर पाओगे कि कैसे फाइंड आउट करना है। चलिए सिक्स हो गया, सेवन्थ करने जा रहे हैं। Seventh very easy very simple, calculate mean deviation and coefficient, ठीक है, simple mean deviation and their coefficient calculate करना है with the help of median. Actually जो सिक्स्थ क्वेश्चन था सबसे ज़्यादा लेंथी क्वेश्चन था, क्योंकि मीन भी था उसमें, मीडियन। सेवेंथ क्वेश्चन में सिर्फ एक एस्पेक्ट पूछा गया, यानी कि मीडियन के थ्रू। देखिए कैसे करेंगे, क्लास इंटरवल्स है, क्लास इंटरवल्स हमने चेक कर ली, ठीक है जी, कन्वर्शन की जरूरत नहीं, पहले ही एक्सक्लूसिव सीरीज होती है ये पहले से, ठीक है, zero to ten, ten to twenty. Exclusive की क्या पहचान होती है बच्चे, अपर लिमिट, किसी भी क्लास इंटरवल की अपर लिमिट नेक्स्ट की लोअर लिमिट के इक्वल होनी चाहिए। फिर से बताती हूँ, देखिए किसी भी क्लास की अपर लिमिट नेक्स्ट क्लास की लोअर लिमिट के इक्वल होनी चाहिए। दिस इज द मेन जो पहचान है एक्सक्लूसिव सीरीज की। अगर डाटा एक्सक्लूसिव सीरीज में नहीं गिवन तो हमें हमेशा ही ये स्टैटिस्टिक्स का रूल है, क्लास इंटरवल्स का रूल है, हमें कन्वर्शन करनी ही करनी पड़ेगी, इंक्लूसिव टू एक्सक्लूसिव, ठीक है जी। चलिए अब हम अपना क्वेश्चन देखते हैं बच्चे, बस यहाँ से आपने ये रीड आउट कर लिया, देखिए ध्यान से देखते जाइए, वेरी इजी वेरी सिंपल से। और बच्चे मैं थोड़ा सा आपको ये भी बताना चाहती थी, calculate M D from median. देखिए अब हमें पता है कि यहाँ पर हमारा जो क्वेश्चन है हमने कहाँ से मीडियन से फाइंड आउट करना है, तो यहाँ पर बच्चे प्लीज़ काइंडली आपने हेडिंग जरूर प्रोवाइड करना, नहीं तो ना एग्जामिनर को पता ही नहीं लगता कि हो क्या रहा है क्वेश्चन में। हम क्वेश्चन में भी आता है सारा फाइंड आउट कराएंगे, हल कराएंगे, ठीक है, पर पर बच्चे क्या होता है कि यहाँ पर अगर हम प्रॉपर वे में सब कुछ लिख देंगे ना तो उसे कैटेगराइज करना भी इजी रहेगा और हमें भी ध्यान रहेगा कि हमने क्या क्या फाइंड आउट कर लिया। चलो देखिए X mid values F conversion की आपको पहले बता दिया, जरूरत नहीं है। मिड वैल्यूज़ क्यों चाहिए, हमें यहाँ पर चाहिए होते हैं डेविएशंस फाइंड आउट करने के लिए, ठीक है जी। मिड वैल्यू आपको पता है कैसे करते हैं, सम अप करके अपॉन में टू। मिड वैल्यूज़ का मतलब एवरेज फाइंड आउट करना, वेरी इजी सिंपल। एफ ले लिया जी, ठीक है। एफ आपको पता है कि हमें मीडियन से मीन डेविएशन कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करते हैं, सी एफ कैलकुलेट करते हैं। In case of discrete and continuous series में सी एफ कैसे कैलकुलेट होता है, फिफ्टीन सबसे फर्स्ट तो सेम रहेगा, next fifteen plus nineteen thirty, fifteen plus nineteen thirty four, thirty four plus fourteen forty eight, forty eight plus twenty sixty eight, sixty eight plus eighteen eighty six, eighty six plus fourteen one hundred. ये हमारा हमेशा इक्वल आना चाहिए, इससे हमारी साथ के साथ एक्यूरेसी फाइंड आउट हो जाती है कि हम एक्यूरेट जा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट देखिए बच्चे, यहाँ क्या करना है, ये कौन हम क्या निकाल रहे हैं, मीडियन से। आपको पता है अगर मीन से निकालना होता है पहले मीन फाइंड आउट करते हैं मीडियन से। अभी हम मीडियन फाइंड आउट करते हैं, अभी आपको लेकर चलते हैं, दिखाते हैं कैसे मीडियन फाइंड आउट। पर एक चीज़ का ध्यान रखिए, यहाँ पर नंबर ऑफ आइटम्स कितनी है, one two three four five six, ठीक है। सिक्स अगर नंबर ऑफ आइटम्स होती हैं तो मीडियन यहाँ पर फिर और देखिए आप एन, ये वाला एन, ठीक है, ये एन भी होता है और, अ, सिग्मा समीशन ऑफ फ्रिक्वेंसीज भी है, ठीक है, ये होगा। यहाँ से हम मीडियन स्टार्ट करते हैं बच्चे निकालना, फाइंड आउट करना, जो कि हमारी फर्स्ट रिक्वायरमेंट है, हमें इसके लिए चाहिए, अ, डेविएशंस के लिए। बस यहाँ पर हमें मीडियन हो जाएगा, फिर अब नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन एंडिंग पे चला जाएगा ऑलमोस्ट। यहाँ से फिर से देखिए बच्चे, median class is given by the, देखो ये मैं डिफरेंट डिफरेंट वे क्यों इम्प्लीमेंट करती हूँ, कुछ स्टूडेंट्स को वो मेथड अच्छा लगता है ना, जैसे लास्ट क्वेश्चंस में यहाँ पर थोड़ा डिटेल में लिखा है, जो भी आपको बेटर वे लगे आप यूज़ कर सकते हो। Median class is given by the size of N upon twoth item, ठीक है जी, हाँ ये एन अपॉन टूथ आइटम हो गया, ठीक है। उसके बाद आपको होता है वन हंड्रेड, ठीक है, फिफ्टियथ आइटम पर हमारा मीडियन एग्जिस्ट करा। देखिए फिफ्टियथ आइटम हम उसी के कॉरस्पॉन्डिंग अपनी क्लास इंटरवल उठाएंगे, उसी के कॉरस्पॉन्डिंग बच्चे सी एफ कहाँ से उठानी होती है, प्रीवियस क्लास की उठानी होती है। फिफ्टियथ आइटम देखते चलते हैं अभी हम, फिफ्टियथ आइटम ध्यान दीजिए यहाँ पर फोर्टी एट में तो एग्जिस्ट नहीं कर सकता ना, जो फिफ्टियथ आइटम होती है फिफ्टियथ से अबव या इक्वल, अगर यहाँ कहीं फिफ्टी, फिफ्टी होता ना तो हम वो भी मान लेते, पर ये स्मॉलेस्ट हो गया, इक्वल होना चाहिए या बिगेस्ट होना चाहिए, याद रखना हमेशा। जो ये फिफ्टियथ निकाला ना, या तो सी एफ में कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी में ये आइटम इसके इक्वल होनी चाहिए या बिगर होनी चाहिए, जैसे ये इक्वल नहीं है नहीं चलेगा तो सिक्सटी एट चलेगा, बस इसी को ध्यान में रखना। अब यहीं से हम क्या करेंगे जी, हमारी सी एफ तो हो जाएगी उस फॉर्मूला में पुट करने के लिए फोर्टी एट, क्योंकि मीडियन हम फाइंड आउट करना है, मीडियन फाइंड आउट करने के लिए हमें फॉर्मूला यूज़ करते हैं L one plus N upon two. L one कौन सा होता है मेरा, एल वन है जी थर्टी, उसी के सेम क्लास का ये एल वन है तीस, एल वन बोलते हैं इसको, ठीक है जी, थर्टी हो गया। और जी एफ हमारा ट्वेंटी हो जाएगा जो अपॉन में लिखना है, फोर्टी एट हमारी सी एफ हो जाएगी। और इंटू आई क्या होता है बच्चे, आई कह दीजिए या फिर सी, दोनों का मीनिंग क्या होता है, कॉमन, ठीक है। इनमें कॉमन वैल्यू कौन सी है, कॉमन देखिए कितने का डिफरेंस है, टेन टेन का है, ये टेन हमें मिल जाएगा। अब फिर से देखते जाइए आप, ठीक है जी, यहाँ से हो गया, ये हो गया, और यहाँ से this corresponds to the class interval of thirty to forty, so this is the median class. बस यहाँ से हमारा फॉर्मूला रेडी होगा। अब हम वैल्यू सब्सिट्यूट करते हैं, ठीक है जी। देखिए thirty plus one hundred upon two, formula क्या था हमारा, एन अपॉन टू, ये आपको पता ही है, ठीक है। प्रीवियस क्लास की सी एफ कौन सी लेते हैं, जिसमें वो करस्पॉन्डिंग क्लास है उसके प्रीवियस क्लास की लेनी होती है। I and C common factor बताया आपको, इंटू टेन, यही वाला कॉमन। कुछ बुक्स में बच्चे आपको आई मिलेगा यहाँ पर लिखा, कुछ में सी, तो आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है इसके रिगार्डिंग। चलो जी, यहाँ से थोड़ा सा ध्यान से करना है, यहाँ से देखिए, यहाँ से बिल्कुल, अ, काफ़ी केयरफुली करना है। ये वाली चीज़ मल्टीप्लिकेशन है, इसको ध्यान से हम हल करके देखिए टू आ गया, two into ten twenty twenty यहाँ से कट गया। यहाँ से हमें क्या मिल गया, कई बार स्टूडेंट्स करते हैं कि कट तो गया कुछ नहीं रहा, ठीक है, वन अगर ये इग्नोर कर दिया सारा क्वेश्चन खराब हो जाएगा बच्चे। चलो जी, और इसको आपने ए नंबर दे देना है। देखिए क्योंकि स्टेप स्टेप बाय स्टेप अगर हम अगर हम करेंगे, हमें पता है कि फर्स्ट स्टेप हमारा क्या आता है, फाइंड आउट द मीडियन, इसको हम ए नंबर देकर चलेंगे। चलो जी, नेक्स्ट हमारा क्या आता है, mean deviation from median. Median अब हमें ये कहाँ से मिला सब कुछ, अभी फिर हम बैक चलते हैं जी। अब जी हमारे पास मीडियन कितना आ चुका है, थर्टी वन। यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट्स मेंशन जरूर करोगे, और जिस कैपिटल से इसको यूज़ किया गया कैपिटल लेटर से, देखिए मिड वैल्यू को हमने यहाँ स्मॉल, ठीक है जी, स्मॉल लेटर से डिनोट किया हुआ है, तो आप भी स्मॉल से लिखोगे कि थर्टी वन मेरा मीडियन आया। नहीं, ये तो मिड वैल्यू के लिए यूज़ करा, ये कैपिटल के लिए यूज़ करा, ठीक है, कैपिटल एम है ये थर्टी वन। फिर इसको उसी वे में लिखोगे, मॉडुलस का सिंबल, ठीक है जी, पाइप साइंस भी बोल दो या modulus, small M minus capital M is equal to modulus D M, deviations from median. देखिए क्या लिखा है हमने, डेविएशंस फ्रॉम मीडियन। ये मिड वैल्यू, नहीं, मिड वैल्यू तो कुछ नहीं लिखना, ये नहीं लिखना बच्चे, ये कुछ नहीं कर रही है, मिड वैल्यू तो हमारी यहाँ आ गई, यहाँ कुछ नहीं लिखना इसने, मतलब एकदम क्लैरिफिकेशन में लिखना जो भी लिखोगे वो तब हो सकता है जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, या, या अगर आपको पता है डेविएशंस फ्रॉम मीडियन, हमने क्या किया, deviations from median find out किया। अब करते हैं कैसे, थर्टी वन बहुत ध्यान से कर, ध्यान से करना बच्चे, यहाँ पे बहुत मिस्टेक हो जाती है। क्या मिस्टेक्स हो जाती है स्टूडेंट से, इसकी मल्टीप्लिकेशन हम कहीं किसी और के साथ कर देते हैं, हमें, सॉरी सब्ट्रैक्शन किसी को और लेस कर देते हैं। देखिए कैसे करेंगे हम, एम मेरा कितना है फाइव फाइव को याद रखना बस, thirty one five thirty one five thirty one बस, ठीक है। छब्बीस प्लस पाँच thirty one, sixteen plus fifteen thirty one, पच्चीस plus six thirty one, thirty five plus four. अब देखिए, क्योंकि हम क्या कर रहे थे यहाँ पर, सबसे पहले अब कौन सी वैल्यू लेनी थी हमने, ये वाली स्मॉलेस्ट वाली। अब थर्टी फाइव माइनस डायरेक्टली हो जाएगा। यहाँ पर एक बात को और ध्यान रखना बच्चे, यहाँ पर ना नेगेटिव सिंबल आ रहे थे, यहाँ पर एक दो तीन, सब फर्स्ट तीन में। ये जो मॉडुलस साइन है यहाँ पर बेशक आप लिख भी सकते हो इग्नोर नेगेटिव साइंस, यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर इग्नोर हो गए वो, चाहे आप उसको उसमें से लेस करो चाहे उसको उसमें से, तो जितने भी सिंबल्स नेगेटिव के सिंबल साइंस आते हैं वो इग्नोर हो जाते हैं इसी के कारण, सिर्फ ये मॉडुलर के कारण ही। चलिए जी, forty five minus thirty one fourteen, fifty five minus, ठीक है, डन। अब बच्चे ध्यान से, हमारे पास ये क्रिएट होगी। अब देखिए ध्यान से, एफ इंटू this one, यानी कि इसको इसके साथ मल्टीप्लिकेशन करना है। बच्चे बहुत ध्यान से करना है, यहाँ बहुत ज़्यादा मिस्टेक्स होती है। यहाँ क्या लिखेंगे हम, आप खुद जजमेंट कीजिए। यहाँ तक क्या था, डेविएशंस फ्रॉम मीडियन था, डेविएशंस फ्रॉम मीडियन था, मल्टीपल ऑफ, अब हम क्या करने जा रहे हैं, इसको इसके साथ मल्टीपल करने जा रहे हैं, ठीक है, प्रोडक्ट मल्टीप्लिकेशन करने जा रहे हैं, multiple of deviations and the corresponding frequency. देखिए कहते हैं मल्टीपल ऑफ द डेविएशंस, ये तो सारा एज इट इज ले लिया, एंड द करस्पॉन्डिंग, उसी के करस्पॉन्डिंग फ्रिक्वेंसी के साथ हम मल्टीप्लिकेशन करने जा रहे हैं। ध्यान से करेंगे, twenty six into fifteen, nineteen into sixteen, three zero four, fourteen into six eighty four, twenty into four eighty, eighteen into fourteen two fifty two, fourteen into two twenty four three three six. फिर इसका summation, this is a summation. किस चीज़ का समेशन, इस चीज़ का समेशन। हम कैसे बोलेंगे, बस जस्ट इसके आगे समेशन लगा देंगे। कैसे बोलेंगे बच्चे, समेशन ऑफ मल्टीपल ऑफ, बस कुछ नहीं, सारा समेशन लगा के पूरे का पूरा एज इट इज बोलेंगे, summation of multiple of deviation and the corresponding frequency. बच्चे जब भी करोगे अपने मन में बारी बारी से रिपीटेडली बोलते रहना, बोलते रहना, इससे सब फॉर्मूला सब कुछ आपको अपने आप ही लर्न होने स्टार्ट हो जाएंगे। चलिए देखिए ये अपना हो गया जी। यहाँ पर आप ये जरूर मेंशन करोगे calculate M D from median, ये भी होगा, ये भी होगा, ठीक है जी। हमें यही ही चाहिए था। फॉर्मूला हमेशा अपने माइंड में रखना कि मीन डेविएशन जब मीडियन से फाइंड आउट करते हैं क्या फॉर्मूला चाहिए होता है, एफ नज़र आ जाता है बच्चे बस उसमें तो हमें ना डायरेक्टली, ठीक है जी। अब ये अपना फिर से देख लीजिए, ये सारा अपना हो गया, हो चुका है। दिस कॉरस्पॉन्ड्स भी, ये भी होगा, ये भी हमने वहाँ से नेक्स्ट, ठीक है जी। यहाँ हमने मीडियन फाइंड आउट कर लिया था, मीडियन थर्टी वन आया था। ये लाइन आप मेंशन कर भी दो ना भी करो कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। ये मैक्सिमम टू मैक्सिमम मैं इसलिए यूज़ करती हूँ, इससे एकदम कंसेप्ट क्लियर होता जाता है स्टूडेंट्स को। Thus we calculate the deviations of values from this thirty one से ही कैलकुलेट किया ना सभी कुछ हमने। चलो जी, B point, mean deviation from median. आपने देखने की क्वेश्चन की क्या रिक्वायरमेंट है उसी के अकॉर्डिंग आंसरिंग करनी है, हमेशा याद रखना। एक्स्ट्रा कुछ कैलकुलेट करके आओगे कभी मार्क्स नहीं मिलेंगे, पर आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा।
एम डी एम, ध्यान रखना M D M, median, mean deviation from median, capital M, ठीक है जी। ये भी देखिए ये, ठीक है, summation of as it is formula जो होता है इसका अपॉन में सिग्मा फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी का समाप्त हो गया ये, ठीक है, आ, फोर्टीन पॉइंट फोर्टी सिक्स हमारा मीन डेविएशन आ गया। अब जी इसी से हम क्या निकाल लेंगे, कोफिशिएंट ऑफ मीन डेविएशन, बस coefficient of mean deviation formula जरूर लिखना है, ठीक है, डायरेक्टली नहीं वैल्यूज पुट करनी, इसके सेपरेटली मार्क्स मिलते हैं बच्चे। देखिए जी 14.46 अपॉन में 31 median, in case of mean होता है तो, अ, कैलकुलेट ऑफ मीन से करते हैं कैलकुलेशन, अब तो मीडियन का था तो यहाँ मीन आ जाता है बस। This is answer 0.466। इसको आप अप्रोक्स में क्या लिख सकते हो, आपको सभी को पता है 0.47। This is the question number sixth, six नहीं सॉरी सिक्स्थ नहीं था, कौन सा था, सेवेंथ, ठीक है जी, सेवेंथ क्वेश्चन नंबर आपका कंप्लीट हुआ। स्टूडेंट्स, अ, अगर काइंडली अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया, kindly support me, thank you.